हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे 8 मार्च के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs. अगर आपने अभी तक EXAMORIENTED को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाइए सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए तो वो भी आप कमेंट में बताइएगा, मैं वो इम्प्रूवमेंट करने की पूरी कोशिश करूँगा। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वो हमेशा की तरह आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज का वाक्य है, कोशिश आखिरी सांस तक करनी चाहिए, या तो लक्ष्य हासिल होगा या अनुभव, दोनों चीज़ें ही श्रेष्ठ हैं। अनुभव भी श्रेष्ठ है और लक्ष्य भी। लक्ष्य मिल जाए जिसके लिए हम काम कर रहे हैं वो तो सबसे सर्वश्रेष्ठ है ही, और अनुभव अगर लक्ष्य नहीं मिल पाता है तो अनुभव एक ऐसी चीज़ है जो बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ है। हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित और आप देख रहे हैं EXAMORIENTED 3.0। चलिए शुरू करते हैं। तो लास्ट वीडियो में मैंने क्वेश्चन पूछा था आप लोगों से, उत्तर प्रदेश जनवरी में अपना स्थापना दिवस किस दिन मनाता है? तो ये मनाता है 24 जनवरी को। 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश नाम रखा गया था। आज का सेशन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल ने गोल्ड प्रमाण पत्र से महाराष्ट्र के किस रेलवे स्टेशन को पुरस्कृत किया है? तो ये मिला है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस को। मुंबई के ऐतिहासिक और मशहूर स्टेशनों में से एक इंडिया रेलवे का छत्र शिवाजी महाराज टर्मिनस को राज्य के प्रथम ग्रीन स्टेशन का अवार्ड मिला है। यह स्टेशन सेंट्रल रेलवे जोन के तहत आता है। भारतीय उद्योग परिसंघ के इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिलिंग की ओर से महाराष्ट्र का पहला रेलवे स्टेशन है जिसे यह सम्मान दिया गया है। सेंट्रल रेलवे ने एक बयान में कहा है कि उसने अधिक से अधिक क्षेत्र में पौधे लगाए हैं, सोलर पैनल की स्थापना की है, कई स्टेशनों पर ग्राहकों के अनुकूल सुविधाएँ दी गई हैं, स्टेशन में एलईडी बल्ब्स लगाए गए हैं, पूरे जोन में ग्रीन इंटेटिवीज लगाए गए हैं। अब देखो इसका मतलब मुझे भी नहीं मालूम क्या है, ठीक है नहीं, ये आप चेक कर लीजिएगा क्या है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के बाद किस देश ने अपने रक्षा बजट में बढ़ोतरी करके इस, इसे 200 अरब को डॉलर के पार पहुंचा दिया है? अपना बजट 200 अरब डॉलर के पार पहुंचा दिया है इस बार, तो वो है चीन। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग, यहाँ की राजधानी है बीजिंग और करेंसी है रेम, ठीक है, रेनमिनबी। और चीन का रक्षा बजट पहली बार 200 अरब डॉलर के पार पहुंच गया, करीब 15 लाख करोड़। चीन ने शुक्रवार को वर्ष 2021 के लिए अपना रक्षा बजट 6.8 फीसदी बढ़ाकर 209 अरब डॉलर कर दिया। यह आंकड़ा भारत के रक्षा बजट के मुकाबले 3 गुने से भी अधिक है। बजट 2021 में निर्मला सीतारमण ने 4.78 लाख करोड़ के रक्षा बजट की घोषणा की। पिछली बार यह से 4.71 लाख करोड़ रुपए था।
चीन के प्रधानमंत्री ली क्विंग ने चीन की संसद नेशनल पीपुल्स कांग्रेस के अधिवेशन के पहले दिन इस बजट की घोषणा की। यह लगातार छठा वर्ष है जब चीन के रक्षा बजट में एक अंक की वृद्धि हुई है। चीन की संसद में 209 अरब डॉलर का रक्षा बजट ऐसे समय पेश किया गया है जब चीन और भारत के बीच लद्दाख क्षेत्र में तनाव चल रहा है और अमेरिका के साथ भी चीन का सैन्य तनाव जारी है। चीन की सरकारी समाचार एजेंसी सिन्हुआ ने बजट की जानकारी देते हुए कहा कि इस साल 2021 का योजनाबद्ध रक्षा बजट व्यय 1350 अरब युआन, करीब 209 अरब अमेरिकी डॉलर होगा। एजेंसी ने कहा कि यह लगातार छठा साल है जब रक्षा बजट में एक अंकीय वृद्धि की गई है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 900 विकेट लेने वाले पहले इंग्लिश गेंदबाज कौन बने हैं? मतलब इंग्लिश का मतलब आप सब जानते हैं अंग्रेज। ये हैं जेम्स एंडरसन। ये हैं वो जेम्स एंडरसन। एंडरसन ने रच दिया इतिहास। चौथे टेस्ट मैच की पहली पारी में जैसे ही जेम्स एंडरसन ने अजिंक्य रहाणे का विकेट लिया तो वह इंग्लैंड के लिए क्रिकेट के हर फॉर्मेट को मिलाकर 900 विकेट पूरा करने वाले पहले गेंदबाज बन गए। एंडरसन से पहले किसी भी इंग्लिश गेंदबाज ने 900 अंतर्राष्ट्रीय विकेट का आंकड़ा नहीं छुआ था। वर्ल्ड क्रिकेट में 900 विकेट लेने वाले जेम्स एंडरसन तीसरे तेज गेंदबाज बन गए हैं। उन्होंने पहले यह कारनामा ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज गेंदबाज ग्लेन मैकग्रा और पाकिस्तान के महान गेंदबाज वसीम अकरम ने किया है। मैकग्रा के नाम कुल नौ सौ उनचास विकेट हैं, जबकि वसीम अकरम ने 916 विकेट लिए थे। भारत सरकार द्वारा किस देश के साथ रक्षा सामग्री उपकरणों की खरीद के लिए समझौता किया गया है? तो ये क्या है? फिलीपींस। फिलीपींस के प्रेसिडेंट हैं रोड्रिगो डुटर्टे और यहाँ की जो कैपिटल है वो है मनीला और करेंसी है फिलीपीन पेसो। भारत ने 2 मार्च 2021 को फिलीपींस के साथ ब्रह्मोस मिसाइल समेत अन्य रक्षा उपकरणों की आपूर्ति हेतु समझौता किया है। फिलीपींस के रक्षा सचिव डेल्फिन लोरेंजना मनीला में समझौता पर हस्ताक्षर के दौरान मौजूद थे। उन्होंने कथित तौर पर कहा, उनका देश ब्रह्मोस मिसाइल खरीद रहा है। फिलीपीन के रक्षा, राष्ट्रीय रक्षा विभाग ने 2 मार्च को फेसबुक पर कहा कि रक्षा अंडर सेक्रेटरी और उपकरणों की खरीद के लिए क्रियान्वयन व्यवस्था पर हस्ताक्षर किए। ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में जान लेते हैं क्या है ये। ब्रह्मोस एक कम दूरी की ramjet supersonic cruise missile है। इसे पनडुब्बी से, पानी के जहाज से, विमान से या जमीन से भी छोड़ा जा सकता है। ब्रह्मोस के समुद्री तथा थल संस्करणों का पहले ही सफलतापूर्वक परीक्षण किया जा चुका है।
तथा भारतीय सेना एवं नौसेना को सौंपा जा चुका है। ब्रह्मोस का नाम भारत की ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मोस्कवा नदी के नाम पर रखा गया है। ब्रह्मोस मिसाइल को ब्रह्मोस एरोस्पेस द्वारा डिजाइन, विकसित और निर्मित किया गया है। ब्रह्मोस भारत और रूस को द्वारा विकसित की गई अब तक की सबसे आधुनिक प्रक्षेपास्त्र प्रणाली है और इसने भारत को मिसाइल तकनीक में अग्रणी देश बना दिया है। प्रोजेक्ट शिवालिक के तहत the bridge of com compassion का निर्माण किस संगठन ने किया है? तो ये क्या है? सीमा सड़क संगठन ने। इसकी, इसे इंग्लिश में कहते हैं वो बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन। इसके डायरेक्टर जनरल डीजी कौन है? तो वह है lieutenant general Rajiv Chaudhary. Headquarter New Delhi और इसकी जो स्थापना की थी वो जवाहरलाल नेहरू ने की थी और 7 मई 1960 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफ्रीका का पहला देश जिसने कोवैक्सीन को मंजूरी दी, तो वो बना है जिम्बाब्वे। इसके प्रेसिडेंट हैं एमरसन मगनानगवा और कैपिटल है हरारे और यहाँ की करेंसी है यूएस डॉलर। कोरोना महामारी के खिलाफ लड़ाई में भारत में बनी वैक्सीन पर दुनिया ने भरोसा दिखाया है। इसका एक ताज़ा उदाहरण जिम्बाब्वे से सामने आया। जिम्बाब्वे ने भारत की स्वदेशी वैक्सीन कोवैक्सीन के इस्तेमाल को मंजूरी दे दी है। जिम्बाब्वे अफ्रीका का पहला ऐसा देश है जिसने भारत के स्वदेशी वैक्सीन को मंजूरी दी है। इस बात की जानकारी मिली है भारतीय दूतावास ने दी है। जहां एक तरफ दूसरे देश भारत के वैक्सीन पर भरोसा दिखा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ भारत ने भी आगे आकर कई देशों को कोरोना की वैक्सीन उपहार के रूप में दी है। वैक्सीन प्राप्त करने वाले देशों ने भारत के इस कदम की सराहना की है। भारत बायोटेक का स्वदेशी कोरोना टीका परीक्षण में इक्यासी फीसदी प्रभावी पाया गया है। इसके बाद इसके इस्तेमाल को लेकर संभावनाएं और बेहतर हो गई हैं। बुधवार को वैक्सीन के अग्रिम चिकित्सीय परीक्षण के आंकड़े सामने आए। बुधवार को भारत बायोटेक ने एक बयान में कहा कि उसके तीसरे चरण के परीक्षण में 25,800 व्यक्ति शामिल हुए। भारत में इस तरह का यह अब तक का सबसे बड़ा परीक्षण है। इसे भारतीय चिकित्सा अनुसंधान आईसीएमआर के सहयोग से पूरा किया गया। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है? वो रहा है एमआईटी। एमआईटी की फुल फॉर्म है मैसाचुसेट्स मैसाचुसेट्स प्रौद्योगिकी संस्थान, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। इसकी स्थापना 10 अप्रैल 1861 में हुई थी, कैम्ब्रिज और ये यूएस में है। इसके फाउंडर थे विलियम बार्टन रोजर्स और इसके अभी के समय में जो अध्यक्ष हैं, प्रेसिडेंट हैं, वो हैं L Raphael Reef. QS world university ने गुरुवार को 2021 की सब्जेक्ट रैंकिंग जारी की। इस बार आईआईटी के तीन पाठ्यक्रम पेट्रोलियम इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग को टॉप हंड्रेड में शामिल किया गया। इन पाठ्यक्रम को वर्ल्ड रैंकिंग में क्रमशः तीस, बयासी और नाइन्टी टूवा स्थान मिला। वहीं S R M institute of science and technology को 101 से 150 ब्रैकेट लिस्ट में शामिल किया गया।
बाकी आप पढ़ लीजिएगा जो भी इसके अंदर जानकारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस ने किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो ये बैंक है यस बैंक। यस बैंक के सीईओ हैं प्रशांत कुमार, फाउंडर है, इसकी जो स्थापना हुई थी वो 2004 ने शुक्रवार को कहा कि उसने यस बैंक के साथ रणनीतिक सहयोग के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसके तहत दोनों कंपनियां मिलकर इस प्रतिस्पर्धी दर पर खुदरा आवास ऋण देंगी। पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस ने शेयर बाजारों को भेजी सूचना में कहा, पीएनबी हाउसिंग और यस बैंक मौजूदा और नए खुदरा आवास ऋण ग्राहकों ऋण ग्राहकों के समक्ष और सुविधाजनक अनुभव उपलब्ध कराएंगे। इसमें कहा गया कि इस रणनीति सह ऋण समझौते में घर खरीदों को प्रतिस्पर्धी ब्याज दर पर सुविधाजनक और अनु, अनुकूल खुदरा ऋण की पेशकश की जाएगी। बाकी आप इसमें चीज़ पढ़ लीजिएगा जो भी इसमें लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि जनगणना किस राज्य के द्वारा आयोजित करने की घोषणा की गई है? तो वो की गई है गुजरात के द्वारा। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपानी, गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत और यहाँ की राजधानी है गांधीनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का पहला प्लेटिपस अभ्यारण्य कहाँ बनेगा? प्लेटिपस, ठीक है, अभ्यारण्य कहाँ बनेगा? तो ये बनेगा ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया के चीफ मिनिस्टर, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं स्कॉट मॉरिसन, राजधानी है कैनबरा और करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। ऑस्ट्रेलियाई संरक्षणवादियों ने प्लेटिपस के प्रजनन और पुनर्वास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से दुनिया के पहले अभ्यारण्य का निर्माण करने की अपनी योजनाओं की घोषणा की है। गौरतलब है कि जलवायु परिवर्तन के कारण बत्तख मुख स्तनपायी विलुप्त होने की कगार पर हैं। टारोंगो कंजर्वेशन सोसाइटी ऑस्ट्रेलिया और न्यू साउथ वेल्स राज्य सरकार ने वर्ष 2022 तक सिडनी से तीन सौ इक्यानवे किलोमीटर दूर एक चिड़ियाघर में अर्धजलीय जीवों के लिए विशेषज्ञ सुविधा, ज़्यादातर तालाब और मांद बनाने की योजना की घोषणा की है। इस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट्स में बताना है। हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहां से आयुष्मान सीआरपीएफ योजना शुरू की है? अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। पीडीएफ चाहिए तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अच्छे करंट अफेयर के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thank you.